Hi guys welcome back to my channel Rukmit's world. मेरा नाम रुखसार है और कैसे हो आप सब। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये makeup look. इस लुक को मैंने क्रिएट किया है Under 10rs में। ये प्रोडक्ट्स यूज़ किए हैं वो सारे दस रुपये के अंदर ही हैं। और अगर आपको ये video अच्छा लगे, अगर आपके लिए ये video हेल्पफुल लगे, अगर आपको ये मेरा video पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। चलो मैं video स्टार्ट करती हूँ।
तो गाइस सबसे पहले मैं यहाँ पे लूँगी जॉय का स्किन फ्रूट्स मॉइस्चराइजिंग क्रीम। ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा क्रीम है और दस रुपये में मुझे काफ़ी अच्छा क्रीम मिल गया है। ये स्किन को मॉइस्चराइज़ करेगा और ये फिफ्टीन एम एल का है, आपको लोकल मार्केट में ईज़िली मिल जाएगा। ये दस रुपये में काफ़ी ज़्यादा अच्छा एंड अफोर्डेबल लगा और ये स्किन में काफ़ी ज़्यादा अच्छे से एब्जॉर्ब भी हो गया और बहुत ज़्यादा अच्छा भी लग रहा था। नेक्स्ट मैं यहाँ पे ले रही हूँ पॉन्ड्स का bright beauty serum cream. ये दस रुपये में काफ़ी ज़्यादा अच्छा क्रीम है। मैंने फर्स्ट टाइम पॉन्ड्स का क्रीम यूज़ किया है और ये टेन रुपीज़ का है। न्यू ही शायद लॉन्च हुआ है इस पर, इसलिए न्यू लिखा हुआ है। स्पॉटलेस ग्लो है ये और ये मैंने कुछ ज़्यादा क्वांटिटी में अपने फेस पे ले लिया है। मैंने अपने फेस पे अच्छे से इसको क्रीम को लगाया है और ये ठीक है। मैंने फ़र्स्ट टाइम यूज़ किया था तो मैंने सोचा नहीं था कि दस रुपये में मुझे इतना अच्छा क्रीम मिल जाएगा। ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है एंड अफोर्डेबल भी है। और इसके बाद नेक्स्ट मैंने यहाँ पे लिया है दस रुपये का पॉन्ड्स का पाउडर। ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा पाउडर है। मैंने अपने फेस को सेट करने के लिए ये पाउडर को यूज़ किया है और इसकी फ्रेगनेंस काफ़ी ज़्यादा अच्छी है एंड दस रुपये में काफ़ी ज़्यादा अच्छा पाउडर मुझे मिल गया। इससे भी मैंने काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में ले लिया था और मेरे आँखों में ये जा रहा था, तो इसलिए मैंने बस इसी को ऐसे मैनेज कर लिया। एक ब्रश की हेल्प से मैं इसे अच्छे से ब्लेंड करूँगी और ये काफ़ी ज़्यादा हाँ अच्छा है। दस रुपये में आप इससे ज़्यादा क्या उम्मीद कर सकते।
तो गाइज़ मैंने अच्छे से इसे ब्लेंड कर लिया है। नेक्स्ट मैंने लिया है यहाँ पे दस रुपये वाला काजल। इसे मैं अपने एब्रो को फिल करूँगी। इसे मैंने पहले भी यूज़ किया है, ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। एंड टेन रुपीज़ में ये काजल आपको लॉन्ग लास्टिंग नहीं है बट ये बहुत ज़्यादा अच्छा है। इसका जो आ, कलर है वो बोल्ड ब्लैक है। तो गाइज़ एंगल ब्रश की हेल्प से मैं अपने एब्रोज़ को फिल कर लूँगी। ये काफ़ी अच्छे से फिल हुआ है और एब्रो का शेप भी बहुत अच्छा है। नेक्स्ट मैं यहाँ पे ले रही हूँ लिप लाइनर। ये सुपर मैट है और इसका जो कलर है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है एंड आप देख सकते हो। ये भी मुझे टेन रुपीज़ में मिला था, मैंने इसे लोकल मार्केट से लिया है और इसका कलर जो है ज़ीरो सेवन वन इसका शेड है और ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, इसलिए मैंने इसे अपने आई को एज आई शेडो मैंने इसे यूज़ किया अपने आइज़ पे और इसे मैं अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। बट गाइज़ इसे ब्लेंड करने में मुझे बहुत दिक्कत हो रही थी, ये बहुत
आ, मतलब हार्ड था थोड़ा सा ब्लेंड जो करना था वो आई शेडो होता है वो बहुत इजी हो जाता है। इसे मुझे काफ़ी देर तक अपने ब्रश की हेल्प से ब्लेंड करना पड़ा और तब जाकर ये ब्लेंड हुआ है। और ठीक है अच्छा है टेन रुपीज़ में एज अ लिप लाइनर को मैंने एज अ शेडो यूज़ किया है, आप भी कर सकते हो। अगर आपके पास आई शेडो नहीं है तो आप आई शेडो की जगह लिप लाइनर या लिपस्टिक का भी यूज़ कर सकते हो, ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा भी होता है। एंड मैंने इसे अपने एज अ ब्लशर भी यूज़ किया है अपने चीक्स पे। मैंने सेम ब्रश की हेल्प से मैंने अपने चीक्स पे अप्लाई किया है और उसी से मैं ब्लेंड कर रही हूँ क्योंकि ये ब्लेंड करने में थोड़ी प्रॉब्लम दे रही थी तो मैंने एक बार दू, अपने दूसरे चिक्स पे मैंने डायरेक्ट अप्लाई करके अपने एक ब्रश की हेल्प से भी किया, उससे भी नहीं हुआ। फिर मैंने अपने हैंड से या फिंगर से भी किया, उससे भी नहीं हुआ ये ब्लेंड। तो मैंने सेम ही ब्रश से अपने चिक्स को ब्लेंड किया जिससे मैंने शेडो लगाया था। तो वो जाकर ये हुआ। थोड़ा सा ब्लेंडिंग में इसमें प्रॉब्लम है, थोड़ा हार्ड टेक्सचर में है, क्योंकि मैट है इस वजह से ही है I think. तो इसलिए आप देख सकते हो। उसके बाद मैंने इसे एज अ लिपस्टिक भी यूज़ किया है। टेन रुपीज़ में मैंने क्या क्या किया है <laughs> मैंने काफ़ी ज़्यादा इसको यूज़ कर लिया है। आप दस रुपए में एक लिपस्टिक को काफ़ी अच्छे से यूज़ कर सकते हो। तो मुझे लिपस्टिक भी मिला था, मैंने दस रुपए का लिपस्टिक भी लिया था, बट उसका मुझे कलर पसंद नहीं आया। वो उसका जो कलर था वो देखने में अच्छा लगा, बट मैंने जब यूज़ किया था तो वो अच्छा नहीं लगा था। ये लिप लाइनर का कलर जो है मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा, बस इसलिए मैंने इसे ही यूज़ किया है। और आप देख सकते हो सच में इसमें लिपस्टिक का जो ये वर्क किया है काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था। उसका नेक्स्ट मैंने यहाँ पे लिया है ये आई लाइनर एंड मस्कारा। ये मुझे टेन रुपीज़ में सिंगल नहीं मिल रहा था, मुझे ये कॉम्बो मिला है दोनों का, जो मुझे ट्वेंटी फाइव रुपीज़ में मिला है। और ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, बट इसका जो ब्रश है, ये एप्लीकेटर बोलते हैं इसको, इसका जो ब्रश है वो काफ़ी ज़्यादा हार्ड था, मुझे चुभ रहा था आँखों में। और मुझे इसका जो विंग बनाना था वो मुझसे नहीं बन रहा था, क्योंकि ये ज़्यादा बहुत ज़्यादा छोटा भी था और हार्ड था इसका ब्रश, जो मुझे काफ़ी आँखों में दिक्कत दे रही थी। बट इसका जो मस्कारा था काफ़ी ज़्यादा अच्छा था गाइस। मैंने इसे दो बार लगाया अपने लैशेस पे, ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा था। मैंने सोचा भी नहीं था कि मुझे इतना अच्छा मिल जाएगा मस्कारा। इसका जो ब्रांड है वो शीनी करके कुछ है और I don't know, मैंने ऐसा कोई ब्रांड सुना नहीं था, बट मुझे पच्चीस रुपए में अच्छा खासा कॉम्बो मिल गया और ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा था। उसके बाद नेक्स्ट मैंने वही टेन रुपीज़ वाली अपनी काजल को अपनी आँखों में सजाया है और आप देख सकते हो ये मेरा फाइनल लुक। I hope आप लोगों को अच्छा लगा होगा, आपके लिए हेल्पफुल लगा होगा। और अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें।